आप सोसाइटी के प्रेशर से कुछ अलग बनने का प्रिटेंड तो कर सकते हो पर आप जो हो वो छुपा नहीं सकते हैं हलो फ्रेंड्स आज के हमारी मूवी बीलो हर माउथ यह इसी थीम पर बेस्ट है इस मूवी में हमारी में क्यारेटर उसके सेक्शल लिडी को फिर से डिस्कावर करते हैं इस मूवी की केमिस्ट्री बहुत ही अच्छी है तो डारेकली एक्स्मिनेशन स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हम देख सकते हैं कि हमारी में क्यारेटर जिसका नामे डैलेस एक लड़की के साथ इंटिमेट हो रही थी इंटिमेट हो जाने के बाद डैलेस की गल्ट्रेंड ने उसे आई लव यू कहा डैलेस इस ताइम पर कोई भी कमिटमेंट चाहती नहीं थी उसने सोचा तो था कि अपनी गल्ट्रेंड के साथ उसे सीरिस होना चाहिए पर उसने अपना मैंड चेंज कर लिया यही पर वो उससे ब्रेक अप करकर वहाँ से चली जाती है डैलेस एक्चुल में एक रूफर है यानि की लोगों के रूफ वेगरा रिपेर करने का काम वो करती है एक दिन ऐसे हो काम कर रही थी और उसने जाजमीन को नोटिस किया जाजमीन हमारी और एक मेंड क्यारेक्टर है डैलेस के साथ जो आदमी थे वो उपर से ही जाजमीन को छेड रहे थे जाजमीन ने नोटिस किया और वो घर में चली गई रात में जब जाजमीन अपने बॉइफरेंड के साथ थी तो उसका बॉइफरेंड ठक कर सो गया था वो नेल पॉलिश लगा रही थी और उसे बोर हो रहा था वो ये नेल पॉलिश अपने बॉइफरेंड को लगाने लगती है उसके उपर चड़ कर उसे जगा देती है वो इंटिमेट होना चाहती थी और उसके बॉइफरेंड को किसी काम से बाहर जाना था वो अपने नेल्स पर जब नेल पॉलिश नोटिस करता है तो बहुत ही गुसा हो जाता है नेकसिन में हम देखते हैं कि आज ही डेलस का ब्रेकप हुआ है तो बहुत ही अफसेट थी उसके एक फ्रेंड उसके घर पर आई और ये दोनों मिलकर आज कलब जाने वाले है यही पैरलल में हम देखते हैं कि जाजमीन का बॉइफरेंड किसी काम के लिए दो-तीन दिनों के लिए बाहर जा रहा है यह दोनों एक बहुत ही सिरियस रिलेशनशिप में है अब शादी भी करने वाले है जाजमीन आज अकेली थी तो उसके एक फ्रेंड उसे कमपणी देने के लिए आगे नेकसी में हम देखते हैं कि डैलस और उसके फ्रेंड ये दोनों एक पार्टी में आगे यहाँ की जो बार टेंडर थी डैलस के फ्रेंड को बहुत ही पसंद थी वो गहती है कि आज रात मैं इसे घर पर लेकर जाओंगे डैलस ने कहा कि वो मुझे लाइक करती है तुम्हारे साथ घर नहीं जाएगी है इसके पैरलल में ही अब जाजमीन और उसके फ्रेंड ये दुनों सिटी से घुम रहे थे घुमते घुमते उन्होंने एक लेडिस पार्टी देखी जाजमीन इसमें जाने के लिए कतार रहे थी क्योंकि एक लेजबियन पार्टी थी पर उसकी फ्रेंड उसे ले जाती है पार्टी में जब जाजमीन वाश्रूम में गई तो उसे डैलस मिली उससे कहती है कि तुम मुझे जानी पहचानी लगती हो बाद में उसने रियलाइस किया कि डैलस रूफटॉप पर काम कर रही थी डैलस उसे पुछती है क्या तुम हमेशा इस पार्टियों में आया करती हो यानि कि वो पूछ रही थी क्या वो लेजबियन है जाजमीन स्टेट है तो इसके लिए उसने मना कर दिया डैलस कहती है कि तो बहुत ही बुरा हुआ इस पार्टी में जाजमीन को सही नहीं लग रहा था तो ज़रा एर के लिए वो बाहर आ गए उसके पीछे बीचे डैलस भी आती है डैलस ने अब जाजमीन के हाथ में रिंग नोटिस की ये देखकर अपनी सिंपधी वो जटाती है जाजमीन कहती कि इतना बुरा भी नहीं है वो बहुत दिनों से रिलेशनशिप में थी और वो शादी करेगी जैसे कि हमें पता है कि डैलस रिलेशनशिप ज़रा सिर्यस होने से डरती है तो उसे बुछती है कि तुम्हारी रिलेशनशिप का एक्सपिरेंस कैसा है जाजमीन कहती कि ठीक ही है मेरे बॉइफ्रेंड को हमेशा इंटरस्टेट रखती हूं डैलस ने कनफेस किया किसी के साथ भी इंटिमेसी दिखाओ इतनी इमोशनल नहीं हूं वो उसके पास आगए और कहती है कि शायद तुम्हारे साथ कुछ अलग होगा उसे वो किस कर लेती है जाजमिन भी उसे किस करने लगे वो उसने रेलाइस किया कि सब गलत है वो गुसे गुसे में इस पार्टी से बाहर आ जाती है उसके फ्रेंड भी उसके पीछे आए वो उसे बुशती है कि हुआ क्या जाजमिन ने उसे सब कुछ बता दिया उसे बुरा लग रहा है किसी और को उसने किस किया उसे बहुत ही अजीब महसूस हुआ था उसके फ्रेंड उसे कहती है कि जादा वरी मत करो तुम हमेशा अपने बॉइफ्रेंड के साथ फेथफुल रही हो वो उसे बहुत ही गिल्डी लग रहा था रात में उसने अपने बॉइफ्रेंड को कॉल किया और कहती है कि मुझे गार्डन में शादी करनी है नेक सिन से मैं पता चलता है कि रात में डैलस बार्टेंडर के साथ घर पर आई थी हमेशा की तरह फिससे डैलस रूफ पर काम कर रही थी जाजमिन बहार आकर उसे देख रही थी फिर वो शावर में गई डैलस को इमेजिन करकर वो अपने आपको प्लीज करती है अगरे सिन में जाजमिन अपने काम पर जा रही थी डैलस उसे पूछती है तुम काम क्या करती हो उसने कहा कि मैं एक fashion magazine में काम करती हूँ Dallas ने पूछा कि तुम्हारी खुद की company है कहती की नहीं Dallas कहती है कि मैं जो काम करती हूँ ये मेरी खुद की company है वो उसे अपना dominance दिखा रही थी फिर वो उसके पास आकर कहती है यहाँ काम करने का आज मेरा last day है अगर तुम चाहो तो हम दोनों hangout कर सकते है evening तक मैं यही हूँ जाजमिन सिर्फ okay कहकर यहाँ से चली गए आज जाजमिन ने अपना काम जल्दी से खतम कर दिया वो घर आकर Dallas से कहती है कि मैं तुम्हारे साथ सिर्फ एक drink के लिए चलूँगी Dallas फिर एक घंटे के बाद उसे pick up करने के लिए आती है जाजमिन ने एक बहुत ही beautiful सा dress पहना था यह दोनों बार में आये तो Dallas जाजमिन को देखकर stare कर रही थी वो उसे उसके job के बारे हैं भुशती है जाजमिन कहती है मुझे New York में काम करने की opportunity मिली थी मेरे boyfriend का यह job है तो छोड़ कर हम नहीं जा सकते थे Dallas कहती है कि तुम्हें जाना चाहिए था मैं अगर तुम्हारी girlfriend होती है तो 100% तुम्हें जाने के लिए कहती है मैं भी तुम्हारे साथ आती है ये बात करते वक्त Dallas उससे टच कर रही थी जाजमिन डर गई उसने बिल मांगा पर Dallas उससे कहती है आज रात मेरे घर चलो उसे किस कर लेती है ये दोनों फिर स्टीट में आकर मेक आउट करने लग गए जाजमिन को अपने घर लेकर गई ये दोनों इंटिमेट हो जाते है सुबा होने पर जाजमिन को Dallas का चाइल्ड होड फोटो मिला इसमें Dallas ने बॉइ के कबड़े पहने हुए थे इस पर Dallas कहती है पर मेरी मदर मुझे कहा करती थी या अगर मैं बॉइस की तरह ड्रेस अप करूंगी तो मैं हर्ट हो जाओंगी वो चाहती थी कि उसकी मदर उसे एकसेप्ट करे पर कभी उसने किया नहीं ये दोनों डिसाइड करते हैं कि आज का दिन एक दूसरी के साथ स्पेंट करेंगे डालर जाजमिन से कहती है कि मैं जनरली मेरे पास्ट के बारे में बात नहीं करती पर तुमसे मुझे कुछ भी छुपाना नहीं है उसने कहा कि मेरे फादर एक रूफर थे मेरी मदर नहीं चाहती थी कि मैं भी उनकी तरह काम करूं और मुझे बच्पन से बहुत अच्छा लगता था उसकी मदर ने उसे उनिवर्सिटी में भी भेजा था पर वो मानी नहीं अपने खुद की कमपणी खोल कर और वो यही काम करती है जाजमिन फिर अपने टीनेज के बारे में बताती है कहती है कि मेरी एक फ्रेंड थी एक समर में हम दोनों एक दूसरे के बहुत ही पास आ गए थे एक दिन घर पर मैं उसके साथ मेकाउट कर रहे थी तब ही आजाना इसे मेरी मदर आ गए उसने मुझे बहुत मारा था मुझे लटकों के साथ डेट करने के लिए फोर्स किया जाजमिन हमेशा से एक लेजबियन थी तो अपनी मदर की वह जैसे उसने अपनी सेक्शॉलिटी को सरप्रेस करकर रखा था वो अब डैलस को देखती है तो उसे अपनी फ्रेंड की याद आती है डैलस ने कहा कि एक 30 years की लेडी थी उसके साथ वो फर्स टाइम इंटिमेट हुई थी इन दोनों ने बहुत सारी बाते की अपने पास्ट के बारे में सब कुछ शेर किया आज रात भी एक साथ ये बिताते है सुबा होने के बात भी इंटिमेट हो गए अब जाजमेन को घर जाना पड़ेगा क्योंकि उसका बाइफरेंड आ रहा है डैलस कहती है कि मुझे गुडबाय पसंद नहीं है वो उससे घर छोड़ने के लिए पर जाने देने के लिए रेडी नहीं थी वो उसे रिजाती है और इंटिमेट होने के लिए घर में आ जाते है पैरलल में हम देखते है जाजमेन का बाइफरेंड आज जल्दी घर पहुचने वाला है जाजमेन और डैलस ये एक दूसरे में डूब चुके थे तब जाजमेन के बाइफरेंड ने इन दोनों को देख लिया वो जा रहा था तो जाजमेन उसे मनाने के लिए उसके पीछी पीछे गए जाजमेन का बाइफरेंड कहता है कि मैं वही खड़ा था और तुम दोनों ने मुझे नोटीस भी नहीं किया तुम उसमें खोच चुकी थी जाजमिन कहती कि प्लीज मुझे माफ करतो हमारी रिलेशन्शिप जैसे पहली थी उसे रिपेर करने के लिए मैं कुछ भी कर सकती हूँ उसका बॉइफरेंड कहता है कि अभी के अभी जा और डैलस से ब्रेकप करकर आओ वो फिर डैलस के पास आ उस तरीके से तुम कभी भी मेरे साथ नहीं हुई इस ब्रेकप की वज़े से डैलस भी बहुत ये डिस्टब थी वो एक बार में आई और बहुत ही जाता ड्रंग हो गए ड्रंग होकर ये अपने एक्स गर्फरेंड के पास भोश गई उसके साथ वो इंटिमेट हो जाती है स से सौरे केहती है नेकसिन में देखते हैं जाजमिन में अपने बॉयफरेंड के साथ थी है वो इसके साथ इंटिमेट हो रहा था पर जास भी परहीं बता दिया यानि कि अब उसने अपने आपको embrace किया है डैलस भी सुनकर खुश थी और ये दोनों अब एक साथ है आगे अपनी relationship को एक continue करेंगे जाजमीन को अपनी मदर की वज़े से अपनी sexuality को repress करकर रखना पड़ा था वो डैलस से मिली डैलस भी बहुत ही emotionalist काट थी वो जाजमीन को बहुत लाइक करती थी तो उसके साथ उसने कुछ भी secrets नहीं रखिया जो भी हुआ उसके बाद एक दूसरी के साथ रहने का रास्ता इन्होंने ढून लिया है इसके साथ आज के वीडियो हम खतम करते हैं गर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देजेगा बहुत सारी मुवीज लेकर रहते रहता हूं तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे बेल नोटिवेशन आइकोन दावने मत भुलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक नेम वीडियो के साथ तब तक लिए थैंक यू और आप अपने आपका ख्याल रखिया जेडिया